Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं एक नई रिक्रूटमेंट को लेके, जिसका नोटिफिकेशन हाल ही में sports authority of India means S A I के द्वारा जारी किया गया है। फ्रेंड्स, एस ए आई के द्वारा नर्सिंग असिस्टेंट के पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। सबसे पहले दो इंपॉर्टेंट बातें फ्रेंड्स आपको बताएंगे कि ये जो भर्ती निकाली गई वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है और इसका जो कॉन्ट्रैक्ट का जो टाइम पीरियड रखा गया है वो अभी के लिए दो साल रखा गया है। इसके बाद इसको फाइव ईयर तक ही एक्सटेंड करेंगे। तो चलिए फ्रेंड डिस्कस करेंगे कितनी यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई, क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पर रखी गई है, आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर कोई फीस नहीं रखी गई है, ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट से या किसी भी राज्य से नर्सिंग काउंसिल रजिस्टर होने चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर जो वैकेंसी निकाली गई है उनकी संख्या रखी गई है दो, केवल दो ही पदों पर ये वैकेंसी है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं नर्सिंग जो असिस्टेंट है केवल आपको पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पर मिलने वाले हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स अब डिस्कस कर लेते हैं जो क्वालिफिकेशन है वो क्या रखी गई है। तो आपने टेन प्लस टू पास की हुई हो, इसके अलावा आपने जी एन एम किया हुआ हो, और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बता दें बी एस सी नर्सिंग के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ पर जी एन एम वाले कैंडिडेट कर सकते हैं वहाँ पर B S C nursing always apply कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसके अलावा आपको बताएंगे कि यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो किस प्रकार होने वाला है। हालांकि फ्रेंड्स आपको बता दें कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन में केवल इतना ही मांगा है कि आपने जी एन एम या बी एस सी नर्सिंग किया हुआ हो, कम से कम यही होना चाहिए। हालांकि उन्होंने आगे यह भी बताया है कि जो एक्सपीरियंस है वो भी आपका यहाँ पर जोड़ा जाएगा। यदि आपको एक साल का एक्सपीरियंस है तो आपको दो नंबर मिलने वाले हैं। इसके अलावा जो सिलेक्शन की जो प्रोसेस है फ्रेंड्स वो आपके इंटरव्यू के थ्रू होने वाली जो इंटरव्यू है वो हंड्रेड नंबर का होने वाला है। शॉर्ट लिस्ट जो कैंडिडेट है उन्हीं को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। उनके जो आप अपनी जो जीमेल आईडी सेंड करेंगे उसके ऊपर आपको मैसेज प्राप्त हो जाएगा। वहाँ पर आपको क्या क्या पूछा जाएगा फ्रेंड्स, यही है जो रिलेटेड अपना है उससे आपसे तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो आपसे तीस नंबर से पूछा जाएगा। स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन का आपको कितना नॉलेज है, दस क्वेश्चन वहाँ से आएंगे। इसके अलावा आपके जो बेसिक कंप्यूटर नॉलेज है वहाँ से भी आपके दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बता दें कि अब आपको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स जैसा कि बताया गया है यहाँ पर दोनों मेल और जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। ये नहीं कि मेल ही करेंगे या फिर फीमेल ही करेंगी, ऐसा कुछ नहीं है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बता दें आपको अप्लाई ऑनलाइन करना है। ऑनलाइन का मतलब यहाँ पर आपको किसी साइट पर नहीं जाना है। ये जो आपको यहाँ पर जीमेल बताई गई है इसके ऊपर आपको फ्रेंड्स अपने जो डॉक्यूमेंट है वो स्कैन करके सेंड कर देने हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बता दें कि यहाँ पर जो अप्लाई करनी है आपको, जो भी फाइल आप अप्लाई करेंगे सबसे पहले आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म है वो निकलवा लेना है किसी भी ई मित्र वाले से। इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी हम आपको दिखा देंगे। इसके अलावा जो आपको अप्लाई करने की जो डेट है वो पाँच अक्टूबर से शुरू हो चुकी है, मतलब आज से ही शुरू हो चुकी है और छब्बीस अक्टूबर तक यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। सभी जो डॉक्यूमेंट है फ्रेंड्स वो आपको यहाँ पर अटैच कर देने हैं। जो एप्लीकेशन का फॉर्मेट है वो अभी आपको हम दिखा देंगे। आपकी जो टेंथ की ट्वेल्थ की मार्कशीट है, इसके अलावा आपका G N M B S C nursing की जो डिग्री है, जो मार्कशीट्स हैं, इसके अलावा जो आपका एन ओ सी है यदि अगर आप कहीं पहले से काम कर रहे हैं तो, इसके अलावा आपके पास जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, इसके अलावा जो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है किसी भी स्टेट काउंसिल से, तो वो भी यहाँ पर आप अटैच करेंगे। कॉल लेटर का फ्रेंड्स हमने आपको बता दिया है कि उन्हीं कैंडिडेट के लिए आएगा जिनको वो शॉर्ट लिस्ट यहाँ पर करने वाले हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं एप्लीकेशन जो फॉर्मेट है आपके लिए, ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्मेट आपके लिए। सभी जो आपको यहाँ पर भरना फ्रेंड्स वो कैपिटल अक्षरों में ही भरना है। आपका permanent address, mobile number, proof identity, academic qualification, आपने टेंथ कब की थी, इसके अलावा आपने जी एन एम या बी एस सी नर्सिंग कब की थी, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। आपको फ्रेंड्स जो भी आप डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर सबमिट कर रहे हैं इस फॉर्म के साथ, इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, वो फ्रेंड्स आपको सेल्फ अटेस्टेड करने हैं। अगर आपने सेल्फ अटेस्टेड नहीं किए हैं तो फिर वो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। किसी भी परेशानी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी प्राप्त करने के लिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।